मेरट में समाजबादी पार्टी की तरफ से पैसे बाटने पर संजी बालियान ने कहा कि जाच होनी चाहिए कि इतना पैसा आता कहां से है हमारे समवाधाता आमिर दूबे ने केंडरी राज्य मंत्री संजी बालियान से खास बाचीत की उन्होंने आनाइट टीवी से बाचीत में क्या कहा दिखा रहे हैं आपको संजी बालियान हमारे साथ है सर्थ मेरेट में जिस तरह समाजबादी डेलिगेशन ना सिर्फ गया बल्ग लोगों को पैसे बाटने का भी काम किया गया कहा सा इन पर पैसे इनकी जहांच होनी ची यह पहलात हो मुलाहिम सिंग तो किसांत है अब आजारो क्रोड रुपे राजिन, कहा से आगे इन लोगों के पास तो पैसे इनकी जहांंच होनी चीए कि पैसा aucuneल आति कहा से है है पैसे तो उनकी चेह, उनका पैसा है, किसी को भी दें, हम रोक नहीं सकते हैं। लेकिन इजांस्तों को पैसा आता कहां से है। बड़ा सवाल ये भी है आजादी की लड़ाई बता रहें मीडिया पे भी आरोप लगा रहें कि आप उन्हें हिंसात्मक्यों बोलने हैं ऐसे लोग तो एक तरह से आजादी की लड़ाई चल लड़ रहें दुरभागय के बाद है कि समाजवादी पार्टी के इतने बुरे दिन आगे कि जो दंगाईयों को उन्हें शेहिद कहना पड़ रहा है फोर्ट बैंक की राजनती में किस हद तक गिरेंगे ये आप भी देखे और जनता भी देखेंगे आखरी सबल जेन्यू में जो हिंसा उसके बाद कॉंग्रेस के एक बड़े लीडर का बयान आया जो की मोदी जी को हिंदू जिन्ना कह रहे हैं मुंबई की बात करें तो वहां पे कश्मीर के आजादी के पोस्ट लगाए जा रहे है ठाकरे के पुत्र वहां मुख्यमंत्री ह उन्हें देखना चाहिए कि बाद ठाकरे के आत्माज क्या कह रही होगी जब यह पोस्टर वहां ले रहे जा रहते सकत कारवाइन के खलाफ होना चाहिए बस यह कह सकते बात के शुक्रिया तो यह थे डॉक्टर संजी बालियान जो साबत और कह रहे थे कि आखिस अधि पार्टिक पास इतने पैसे कहां से आये पहले इसकी जांच होनी चाहिए कैमरा मैं राहूल के साथ अमिद्वे आर्नाइट टीवी दिल्ली